आप सभी को नमस्कार, India Express में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकुर त्यागी। यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। हरियाणा और जम्मू कश्मीर के आम विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान तो किया जा चुका है, लेकिन अभी तक चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं किया है। हालांकि सभी सीटों पर सरगर्मियां बेहद तेज हैं, लेकिन अगर मुजफ्फरनगर जिले की मीरापुर सीट की बात करें तो यहां पर चुनावी तापमान बेहद बढ़ा हुआ है। दरअसल राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा का गठबंधन है और दूसरी तरफ Samajwadi पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन है। दोनों ही गठबंधन से अभी तक उम्मीदवारों का ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन सियासत में दोनों ही दलों से टिकट मांगने वालों की लाइन बेहद लंबी है। इन सब चर्चाओं के बीच सबसे ज्यादा जो इस वक्त चर्चा हो रही है वो हो रही है पूर्व सांसद Ameer Aalam khan के परिवार की। पूर्व सांसद Ameer Aalam khan के बेटे पूर्व विधायक नवाजिश आलम भी मीरापुर सीट से राष्ट्रीय लोकदल से टिकट के दावेदार हैं। पिछले दिनों सरगर्मियां उस वक्त बेहद तेज हो गई थी जब पूर्व सांसद Ameer Aalam khan ने बताया था कि उनके पास राष्ट्रीय लोकदल के मुखिया जयंत चौधरी का फोन आया और जयंत चौधरी ने कहा है कि वह नवाजिश आलम को चुनाव लड़ाना चाहते हैं। इसके बाद मीडिया में, सोशल मीडिया में इस तरह की खबरें भी आने लगी कि नवाजिश आलम को उम्मीदवार घोषित कर दिया गया है। खैर, इस सब के बीच अब मौजूदा परिस्थिति क्या है? मौजूदा परिस्थिति यह है कि नवाजिश आलम फिलहाल राष्ट्रीय लोकदल के कार्यक्रमों में भी दिखाई नहीं दे रहे हैं। हाल ही में मुजफ्फरनगर जिले के मीरापुर में ही राष्ट्रीय लोकदल का बूथ सम्मेलन आयोजित हुआ और इस सम्मेलन में राष्ट्रीय लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष रामाशीष राय पहुंचे थे। तमाम टिकट के दावेदार इस कार्यक्रम में आए, तमाम नेता इस कार्यक्रम में आए थे, लेकिन सबकी निगाहें ढूंढ रही थी नवाजिश आलम को या Ameer Aalam को, लेकिन उनमें से कोई भी इस कार्यक्रम में नहीं पहुंचा। अगर प्रमुख नेताओं की बात करें जो इसमें शामिल हुए थे तो कैबिनेट मंत्री अनिल कुमार, राष्ट्रीय लोकदल के क्षेत्रीय अध्यक्ष योगेंद्र चेयरमैन, पूर्व मंत्री योगराज सिंह, रालोद नेता जीत राठी, प्रभात तोमर, रामनिवास पाल, संजय राठी, रमा नागर और भी बहुत सारे नाम हैं जो इस बूथ सम्मेलन में पहुंचे थे। लेकिन नवाजिश आलम या यूं कहें कि आलम परिवार से कोई भी इस कार्यक्रम में नहीं पहुंचा। इससे पहले अगर बात करें तो राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा की एक संयुक्त बैठक भी Meerapur Upchunav को लेकर हुई थी, उसमें भी आलम परिवार से कोई नहीं आया था। साथ ही एक होटल में भी मुजफ्फरनगर के Meerapur Upchunav को लेकर ही राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा के नेताओं की एक अहम बैठक हुई थी और उस बैठक में भी आलम परिवार से कोई नहीं था। अब बैठक में बुलाया नहीं गया था या वो खुद नहीं आए, ये तो अलग विषय है, लेकिन चर्चाओं का बाजार गर्म है कि अब शायद नवाजिश आलम के मीरापुर से चुनाव लड़ने की गुंजाइश कम है, लेकिन ये तो टिकट की घोषणा के बाद ही पता चलेगा कि राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा गठबंधन से किसे उम्मीदवार बनाया जाता है। अब जो सूचना हमारे पास सूत्रों के हवाले से है वो ये है कि आलम परिवार का ये मानना है कि वो मीरापुर में कोई नए चेहरे नहीं है। मोरना सीट से Ameer Aalam khan विधायक रह चुके हैं और 2017 में नवाजिश आलम खुद बसपा के टिकट पर मीरापुर सीट से चुनाव लड़ चुके हैं। तो उनका मानना यह है कि वह कोई नया चेहरा तो नहीं है और ना ही ऐसी कोई बात है कि उन्हें कोई क्षेत्र में ना जानता हो, लेकिन बहुत टाइम हो गया है पार्टी को समय देते हुए, पार्टी के कार्यक्रमों में जाते हुए। अब समय तभी दिया जाएगा जब पार्टी टिकट की घोषणा कर देगी। उससे पहले वह अपने घर से चुनावी मोड में निकलने के लिए अभी तक राजी नहीं है। उनका शायद उनका मानना है कि अगर टिकट नहीं हुआ तो फिर भारी गड़बड़ हो जाएगी। चर्चाएं तो बहुत सारी हैं उनके आलम परिवार के राजनीतिक भविष्य को लेकर, लेकिन जब तक पुष्ट जानकारी नहीं होगी तब तक हम ज़्यादा कुछ नहीं कह सकते हैं। हालांकि जानकारियां काफ़ी आ रही हैं कि आलम परिवार अपने राजनीतिक भविष्य को लेकर बड़ा कदम भी उठा सकता है। अब बड़ा कदम वो क्या होगा ये हम कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में आपको जरूर बताएं। दूसरी तरफ Samajwadi पार्टी के एक नेता की ओर से Meerapur विधानसभा क्षेत्र में एक होर्डिंग लगवाए गए हैं और उस होर्डिंग पर लिखा है कि एक अकेला सब पे भारी, मीरापुर विधानसभा उपचुनाव इंडिया गठबंधन के सर्वप्रिय शिक्षित निडर प्रखर वक्ता एवं स्थानीय संभावित उम्मीदवार एस अली अब्बास काजमी, कोषाध्यक्ष Samajwadi पार्टी मुजफ्फरनगर। अभी नेता ने संभावित उम्मीदवार लिखा है तो हो सकता है कि पार्टी की तरफ से कोई इशारा मिला हो, लेकिन फिलहाल की जो सूचनाएं हैं वो फिलहाल यही थी कि पूर्व सांसद Kadir Rana का नाम ही टिकट की दौड़ में सबसे आगे है। हालांकि काफी सारे नाम हैं। वैसे तो मुस्लिम समाज के साथ ही गुर्जर समाज से भी कई टिकट के दावेदार हैं। अगर हम पाल समाज से बात करें तो इस वक्त Samajwadi पार्टी के नेता संदीप पाल का नाम भी सुर्खियों में टिकट की लाइन में बताया जा रहा है। अगर किसी मुस्लिम को टिकट न देकर पार्टी किसी पाल समाज के व्यक्ति को चुनाव लड़ाना चाहती है तो संदीप पाल की लॉटरी लग सकती है, क्योंकि पाल समाज का वोट बैंक भी काफी ज्यादा इस सीट पर है। राष्ट्रीय लोकदल के नेता रामनिवास पाल भी टिकट की मांग राष्ट्रीय लोकदल और भाजपा गठबंधन से कर रहे हैं। मीरापुर विधानसभा के उपचुनाव से जुड़ी खबरें हम आपको लगातार देते रहते हैं। आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पेज को फॉलो कीजिए, साथ ही आप हमें बहुमूल्य सुझाव भी कमेंट कर दे सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।